नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। सरकार की तरफ से pension धारकों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी है, जिसमें दिव्यांग, विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिलाएं, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था pension धारकों को शामिल कर 22 जिलों के पेंशनर्स के बैंक खातों में तीन हजार रुपये तीन हजार रुपये ये pension राशि को ट्रांसफर कर दिया गया है। किस तारीख में ये pension राशि ट्रांसफर की गई है, वह तारीख हम आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रूफ के साथ दिखाने जा रहे हैं। यदि आप भी ऐसे pension धारक हैं जो सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी pension बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। देखिए, सरकार की तरफ से तो 22 जिलों में pension को ट्रांसफर कर दिया गया है। आपको ये pension मिली या फिर नहीं मिली, आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं, वह जानकारी भी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप हम आपको जो दिव्यांग है उनका, विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिलाएं और ओल्ड एज सभी का एक पेंशन पेमेंट स्टेटस दिखाने वाले हैं कि किस तारीख में दिव्यांगों को pension मिली है, किस तारीख में विधवा महिला, तलाकशुदा महिलाओं के बैंक खाते pension को ट्रांसफर किया गया है और किस तारीख में ओल्ड एज pension धारकों को pension दी है। प्रूफ के साथ ये सभी जानकारी आपको मिलने जा रही है। देखिए, इस समय जो आपको पेंशन पेमेंट स्टेटस दिखाया जा रहा है वह आपको पी एफ एम एस के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से दिखाया जा रहा है। और इस समय जो आप देख रहे हैं यह एक डिसेबिलिटी pension धारक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पर्पज नेम में pension to differently able to person, ये यहाँ पर देख सकते हैं। अब जो पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है, जैसे कि एप्लीकेशन आईडी नंबर है, बेनिफिशरी कोड है, एजेंसी कोड है, ये हमने हाइड किया हुआ है। अब इन लाभार्थी को अकाउंट बेस्ड पेमेंट सरकार कर रही है इन pension धारकों को।
अब यहाँ पर आईएफएससी कोड हमने हाइड किया और तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप पेंशन अमाउंट देख रहे हैं, तीन हज़ार रुपये यहाँ पर लिखा हुआ है। रिक्वेस्ट की गई थी सत्रह सितंबर को। वैलिडेशन जो स्टेटस है ये वैलिड हो गया था सत्रह सितंबर को ही। और जो फंड स्टेटस है अप्रूव्ड बाय एजेंसी, एजेंसी की तरफ से अप्रूव्ड सत्रह सितंबर को हो चुका था। अब देखिए जो फाइल स्टेटस है ये कहता है बैंक रिसीव कब है, सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस, यहाँ पर तारीख आप देख सकते हैं। अब देखिए सफलतापूर्वक जो क्रेडिट स्टेटस है वह पेमेंट सक्सेस का यहाँ पर लिखा आ चुका है। आपका लिखा आया है या फिर नहीं आया कैसे चेक कर सकते हैं वह भी जानकारी हम आपको देंगे। अब देखिए जो तीन हजार रुपये पेंशन अमाउंट है इन लाभार्थी के बैंक खाते में सफलतापूर्वक क्रेडिट हो चुकी है। अब जिनको पेंशन मिल जाएगी उनका ये क्रेडिट स्टेटस इसी प्रकार से ओपन हो जाएगा जैसे यहाँ पर हम आपको दिखाने जा रहे हैं। अब देखिए थोड़ा सा हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। स्क्रॉल डाउन यहाँ पर हमने किया, P F M S transaction I D ये हमने हाइड किया हुआ है, यू टी आर नंबर भी हमने हाइड किया हुआ है। बैंक ट्रांजैक्शन डेट आप देख सकते हैं अट्ठारह नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि अट्ठारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को यहाँ पर ये पेंशन राशि दिव्यांगों को और जो कुष्ठ अवस्था पेंशन धारक है उनके बैंक खाते में ट्रांसफर करना सरकार ने शुरू किया था और कई लाख ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको ये पेंशन राशि सरकार की तरफ से दी गई। अब देखिए बात कर लेते हैं जो विधवा महिलाएं हैं, तलाकशुदा महिलाएं, उनके बारे में, तो उनको कब पेंशन दी गई है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है जो हमने हाइड पहले ही की हुई है। और यहाँ पर देखिए widowpension आप देख रहे हैं, यानी कि विधवा महिला, तलाकशुदा महिला को ये राज्य सरकार पेंशन दे रही है और इनको अकाउंट बेस्ड पेमेंट सरकार की तरफ से किया जाता है। आईएफएससी कोड हमने पहले ही हाइड किया हुआ है और अमाउंट पेंशन के तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप देख सकते हैं। इनके बैंक खाते में भी तीन हज़ार रुपये क्रेडिट हो चुके हैं, ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। ये पहला स्टेप था, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और पांचवें स्टेप में पेंशन राशि बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो चुकी है। तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ा सा हम आपको इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। अब देखिए जो क्रेडिट स्टेटस है उन्हीं का ये सक्सेस होता है जिनको सफलतापूर्वक पेंशन राशि मिल चुकी होती है। अब देखिए P F M S transaction I D हमने हाइड किया हुआ है, यू टी आर नंबर भी हमने हाइड हुआ किया हुआ है और किस तारीख में इन विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिलाओं को सरकार तरफ से पेंशन दी गई है वह तारीख हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हमने कहा ये हमने पहले ही हाइड किया हुआ है और जो क्रेडिट डेट है यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठारह नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि 18 सितंबर 2024 को इन सभी को pension मिलना शुरू हुई और बहुत से लाभार्थी को pension भी मिल चुकी है। और यहाँ पर ये किस अकाउंट नंबर में ट्रांसफ़र की गई है ये हमने हाइड यहाँ से किया हुआ है, यानी कि इनको pension मिल चुकी। अब बात करते हैं जो ओल्ड एज pension धारक हैं, साठ साल pension का लाभ ले रहे हैं, बुढ़ापा pension योजना का लाभ ले रहे हैं, उनको किस तारीख से pension मिलना शुरू हुई और पहली pension यहाँ पर यानी कि जो pension मिलने की प्रक्रिया शुरू हुई किस तारीख से उनको pension मिलना शुरू हुई है, वह तारीख यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं। अब देखिए दोस्तों, इस समय जो आप देख रहे हैं यह एक ओल्ड एज pension धारक का pension पेमेंट स्टेटस है। अब जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन थी वे हमने पहले ही हाइड की हुई है। इनको भी अकाउंट बेस्ड सरकार pension दे रही है। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं। इनको भी पांच स्टेप्स में pension राशि प्राप्त हो चुकी है, यानी कि ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। अब जिनके आवेदन फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई गलतियां नहीं होती, सभी कार्य सही हैं, तो उनको बड़ी ही आसानी से ये pension राशि प्राप्त हो जाती है। अब देखिए जिनके आवेदन फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलतियां नहीं है तो यहाँ पर देखिए क्रेडिट स्टेटस सक्सेस लिखा आ चुका है पेमेंट सक्सेस का। अब यहाँ पर देखिए आप ये देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर P F M S transaction I D हमने हाइड किया हुआ है, यू टी आर नंबर भी हमने हाइड किया। बैंक ट्रांजैक्शन डेट आप देख सकते हैं सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस, जो क्रेडिट डेट है वह है सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस। देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस, ये बैंक खाते में क्रेडिट होने की तारीख है तीन हज़ार रुपये pension की। इतना आपने देख लिया। अब बात करते हैं कि वे बाईस ज़िले कौन से हैं। जी हाँ, वे बाईस ज़िले कौन से हैं जिनमें pension को ट्रांसफ़र किया गया है, जिसमें ओल्ड एज, डिसेबिलिटी, विडो सभी को pension राशि मिलना शुरू हो गई है और कई लाख लाभार्थियों को pension प्राप्त भी हो चुकी है। हालांकि जो pension धारक रह रहे हैं उनके बैंक खाते में भी जल्द ही pension राशि को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कोशिश करते हैं यहाँ पर हम आपको कि सभी जानकारी पूर्व के साथ देने की, तो थोड़ा सा आप इसको ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। अब देखिए यहाँ पर किस महीने की pension राशि आपको दी जा रही है, सबसे पहले आप ये समझिए। जैसे जो जनवरी महीने की pension है वह सरकार फरवरी महीने में ट्रांसफ़र करती है। अब जो फरवरी महीने की pension होगी वह मार्च महीने में ट्रांसफ़र करेगी, मार्च महीने की अप्रैल महीने में, अप्रैल की जो pension ट्रांसफ़र की जाएगी वह मई में, मई की जून में और जून की जुलाई में, जुलाई महीने की pension ट्रांसफ़र होगी अगस्त में।
अगस्त महीने की ट्रांसफर pension की जाएगी सितंबर महीने में। तो आप कह सकते हैं सरकार जो सितंबर महीने में pension ट्रांसफर कर रही है वह अगस्त महीने की है, अगस्त 2024 की। इतना आपने समझ लिया है। अब बात करते हैं कि किस राज्य में pension राशि ट्रांसफर कर रही है। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस राज्य में तीन हजार रुपये प्रति माह pension सरकार लाभार्थियों को देती है, जिसमें ओल्ड एज, डिसेबिलिटी, विडो सभी pension धारकों को तीन तीन हजार रुपये प्रति महीना ये pension राशि सरकार देती है। अब यहाँ पर हम आपको प्रूफ के साथ जानकारी दे रहे हैं, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। अब जैसे उत्तर प्रदेश को बोला जाता है शॉर्ट में यूपी, इसी प्रकार से उत्तराखंड को बोला जाता है यूके, यानी कि यूके। मध्य प्रदेश को बोला जाता है एमपी, जहाँ और देखिए जो हिमाचल प्रदेश है तो उनको बोला जाता है एचपी हिमाचल प्रदेश। इसी प्रकार से दिल्ली को बोला जाता है डीएल, और इसी प्रकार से जो हरियाणा है, जी हाँ, जो हरियाणा है, हरियाणा को शॉर्ट में बोला जाता है एचआर। ये शॉर्ट नेम है एचआर हरियाणा। यानी कि जैसे हमने आपको कहा उत्तर प्रदेश को लिखेंगे हम यूपी, तो इसी प्रकार से हम हरियाणा को लिख देते हैं एचआर। तो ये यहाँ पर देख सकते हैं, ये स्कीम कोड है 47 ओल्ड एज pension का, और एचआर राज्य का शॉर्ट नेम है। अब यहाँ पर आप कह सकते हैं जो pension राशि ट्रांसफर की जा रही है तीन तीन हजार रुपये प्रति महीना, वह हरियाणा सरकार लाभार्थियों को दे रही है। और हरियाणा सरकार द्वारा अगस्त महीने की जो pension राशि है वह सितंबर महीने में बैंक खाते में ट्रांसफर सरकार कर रही है। अब देखिए यहाँ पर जो आप ये एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स ये आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस वीडियो पर आप क्लिक करके अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। और देखिए इस वीडियो का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप पता कर सकते हैं कि हरियाणा राज्य में पेंशन पेमेंट कैसे चेक किया जाता है। इस वीडियो में तरीका बताया गया है, जैसे आप ये वीडियो देख लेंगे आपको तरीका मालूम हो जाएगा कि हरियाणा राज्य की जो pension है वह कैसे चेक की जा सकती है। तो आप इस वीडियो पर क्लिक करके चेक जरूर कर लीजिएगा कि आपकी pension आई है या फिर नहीं आई है, इसमें तरीका बताया गया है। और हरियाणा राज्य में कुल, देखिए जो हरियाणा राज्य है, हरियाणा राज्य में कुल 22 जिले हैं, तो सभी जिलों में pension को ट्रांसफर कर दिया गया है। आप ऑनलाइन कैसे अपनी pension चेक कर सकते हैं, इस वीडियो में तरीका बताया गया है, तो इस वीडियो पर क्लिक करके अपनी pension आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा।
लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।